सेम लॉग्स को मतलब जो हमारी ट्रेनिंग हुई है उसको हमने प्लॉट करवाया है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया end to end deep learning का PROJECT लेके आया हूँ। आज की वीडियो में हम सारी चीज़ें कवर करेंगे, डेटा सेट कहाँ से हमने लिया है, उसके बाद जुपिटर नोटबुक और मॉडल ट्रेनिंग कैसे की है, कैसे फ्रंट एंड बनाया, कैसे बैक एंड बनाया है, पूरा PROJECT का डेमो और आर्किटेक्चर, ये सारी चीज़ें कवर करेंगे। अगर आप इस PROJECT को अपने किसी भी पर्पज़ के लिए, लेट्स से पर्सनल लर्निंग के लिए, प्रोफेशनल लर्निंग के लिए, कॉलेज या स्कूल असाइनमेंट या फाइनल सेमेस्टर के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर जो है आपकी स्क्रीन पे अभी फ्लैश हो रहा है और आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं या फिर आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। और उस बाकी की सारी डिटेल्स जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दी हैं। I can help you with the source code. चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं डेमो की। डेमो के लिए जैसा आप देख पा रहे हैं ये एक वेब ऐप बनाई है। इसमें जैसा आप देख पा रहे हैं customer churn प्रेडिक्टर। बेसिकली ये बेसिकली क्या करता है कि किसी भी पर्टिकुलर बैंक में customer churn होगा कि नहीं। customer churn का मतलब कि कस्टमर बैंक को छोड़ के जाएगा कि नहीं। कुछ पैरामीटर्स आपको इसमें इनपुट करने होते हैं, उसके बाद ये आपको बता देगा कि particular customer with these parameters will leave the bank और नॉट। तो, अ, सबसे पहले एक जल्दी से एक क्विक डेमो कर लेते हैं। और जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये एक वेब ऐप है, यहाँ पे हमें कुछ डिटेल फिल करनी है। सबसे पहले क्रेडिट स्कोर है। क्रेडिट स्कोर लेट से मैं एक रैंडम वैल्यू ले रहा हूँ 699। यहाँ पे जियोग्राफी 3 ही है क्योंकि इन्हीं 3 जियोग्राफी के डेटा के साथ मॉडल को ट्रेन किया गया है। जेंडर हमारा मेल या फीमेल है। एज हम कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेट से 34, 35 या कुछ भी जो भी एज हम एक रैंडम एज सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे टेन्योर विद बैंक्स, मतलब कि कस्टमर कितने साल से बैंक के साथ जुड़ा हुआ है। सो लेट से हम कोई भी एक रैंडम वैल्यू यहाँ पर रख सकते हैं। कस्टमर के अकाउंट में बैलेंस कितना है, लेट से एक मैंने एक रैंडम बैलेंस रख लिया। उसके बाद नंबर ऑफ प्रोडक्ट, मतलब कि जैसे कस्टमर कितने प्रोडक्ट्स बैंक के यूज कर रहा है, जैसे credit card, home loan, bank loan, sorry home loan, car loan या किसी और टाइप का लोन, तो, अ, वो नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स यहाँ पे 0 रख सकते हैं या कोई भी एक रैंडम वैल्यू रख सकते हैं। हम एक, अ, अभी पहले एक, अ, क्विक डेमो कर रहे हैं। और is active member of bank, मतलब कि वो बैंक का एक्टिव मेंबर है कि नहीं है, और उसकी एक एस्टिमेटेड सैलरी, यहाँ पे मैंने एक एस्टिमेटेड सैलरी का एक मैंने फिगर दे दिया है। उसके बाद मैं अगर सबमिट करता हूँ तो, अ, लेट्स सी इस पर्टिकुलर कस्टमर के लिए यहाँ पे, अ, मॉडल ने रिटर्न किया है customer will exit no because the probability of customer leaving is 48%। तो यहाँ पे मॉडल को इस तरीके से, अ, ट्रेन करके रखा गया कि अगर प्रोबेबिलिटी 50% से ज़्यादा होती है तो देन वी अज्यूम कि, अ, कस्टमर जो है, अ, customer will leave the bank and अगर प्रोबेबिलिटी पचास परसेंट से कम होती है then we assume कि customer will not leave the bank. एक ये हमारा customer will not leave the bank का डेमो हो गया और अब हम डेमो करते हैं customer will leave the bank. So let's say मैं एक uh, दूसरा डेमो करता हूँ। क्रेडिट स्कोर ज़ीरो ले लिया मैंने और किसी भी जियोग्राफिक में ले सकता हूँ, फ्रांस, स्पेन, जर्मनी। एज में लेट से एक बहुत ज़्यादा एज, बड़ी एज का पर्सन ले लेता हूँ, tenure with bank let say इतना, और बैलेंस भी हम इतना ही रख सकते हैं और ये कुछ रैंडम वैल्यूज जो है मैंने यहाँ पे ले ली। अब मैं let say if I say so now for this particular customer with these value, जिसका क्रेडिट स्कोर ज़ीरो है, जो स्पेन में रहता है, और जेंडर है मेल, जिसकी एज 86 ईयर्स है और बैंक के साथ सिर्फ एक साल से जुड़ा हुआ है, उसका बैलेंस इतना ही और उसकी इतनी सैलरी है। तो now this model predicts कि ये customer, this customer will leave and probability of customer leaving is 66.48%। So ये हमारा हो गया इसका डेमो। अब डेमो के बाद हम बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं डेटा सेट की, मतलब कि जहाँ से हम सर्कल बैक कर रहे हैं, जहाँ से हमने शुरुआत किया था। डेटा सेट ये आप जैसा देख पा रहे हैं, ये एक सीएसवी फाइल है, इसमें इसको मैंने कैगल की वेबसाइट से डाउनलोड किया था। वहाँ पे आपको कैगल की वेबसाइट पे आपको डेटा सेट्स इजीली मिल जाते हैं। तो यहाँ पे मैं एक बार पहले सबसे पहले इसका क्विकली वॉक थ्रू करवा देता हूँ कि किस कॉलम का क्या मीनिंग है। यहाँ पे कुछ कॉलम देख पा रहे हैं यहाँ पर, जैसे रो नंबर, ये तो एक पर्टिकुलर रो नंबर है। यहाँ पे कस्टमर आईडी है, उसके बाद सरनेम है, उसके बाद क्रेडिट स्कोर है, मतलब उस कस्टमर का क्रेडिट स्कोर कितना है, जियोग्राफिक कहाँ पे रहता है, फ्रांस में, स्पेन में, जर्मनी में या कहाँ पे रहता है, उसका जेंडर क्या है, उसकी एज क्या है, कितने टेन्योर से बैंक के साथ एसोसिएटेड है, उसका बैलेंस क्या है, करंट नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स वो कितने प्रोडक्ट बैंक के यूज कर रहा है, जैसे कि car loan, home loan, credit card या बैंक की कोई और product. Has C R card, that means कि उसके पास क्रेडिट कार्ड है कि नहीं है, क्या वो एक्टिव मेंबर है बैंक का, is active member, estimated salary उसकी कितनी है, और एग्जिटेड, क्या वो कस्टमर जो है बैंक को एग्जिट करके गया कि नहीं गया। तो ये ऐसे हमारा ये बहुत सारा डेटा है, इसमें टेन थाउजेंड रोज ऑफ डेटा है, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, count is ten thousand one. So हमारे पास ten thousand of rows of data है और इस डेटा सेट का हम यूज करके हमने एक मॉडल को ट्रेन किया है, जो कि हमें फिर मॉडल को ट्रेन करके फिर हमने बैकएंड पे होस्ट किया है और फ्रंट एंड से बात करता है, और फिर हमने पूरा end to end project बनाया है जो कि बताता है कि customer will leave the bank और नॉट. तो ये हमारी डेटा सेट की बात थी। डेटा सेट के बाद हम मूव करते हैं जुपिटर नोटबुक के ऊपर, जहाँ पे हमने मॉडल की ट्रेनिंग और जो हमारे बेसिकली डेटा की cleaning and all that stuff वो जो हमने किया है तो वो उसका मैं क्विकली वॉक थ्रू करवा देता हूँ। यहाँ पे जैसा आप सबसे पहले देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज तो उसको इंपोर्ट किया है। उसके बाद मैं उस सी एस वी फाइल को रीड कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं उसका आ, अपना जो डेटा फ्रेम कैसा है वो देख रहा हूँ एग्जैक्टली। उसके बाद मैंने क्लासेस का डिस्ट्रीब्यूशन चेक किया। दैट मीन्स कि हमारी दो क्लासेज हो सकती हैं। क्लासेस का मतलब कि हमारी either the customer will leave और the customer will not leave. तो हमारी बेसिकली दो क्लासेज हैं, customer churn होगा या नहीं होगा। तो जो हमारी जीरो है वो रिप्रेजेंट करता है कि कस्टमर नहीं लीव करेगा बैंक को, और जो हमारी वन है वो लीव करेगा, वो बोले उसका मतलब ये है कि वो customer that customer will leave the bank. अब यहाँ पे हमारे पास जीरो के हमारे पास eight thousand around eight thousand record हैं, और uh, जो सॉरी जो नहीं लीव करेगा उसके एट थाउजेंड रिकॉर्ड हैं, और जो लीव करेंगे उसके टू थाउजेंड रिकॉर्ड है। तो आप जैसा आप देख पा रहे हैं इसमें बेसिकली क्लासेस का ऑलमोस्ट इक्वल सा डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। तो कई बार ये होता है कि अगर हमारा इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ना हो तो मॉडल हमारा प्रॉपरली ट्रेन नहीं होता है, उसकी वजह से बाद में प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इसको ओवरकम करने के लिए हमने रीसैम्पलिंग करी है। रीसैम्पलिंग का मतलब कि अगर मान लो कोई हमने रीसैम्पलिंग मतलब कि जिस क्लास की वैल्यूज नंबर ऑफ सैंपल्स जिसके कम है उसके हमने ज़्यादा सैंपल बढ़ा दिए हैं, और इसके लिए रीसैम्पलिंग का एक ये जो हमारी ऑलरेडी लाइब्रेरी है एस के लर्न के अंदर हमारी एक क्लास है उसका यूज़ करके हमने किया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रीसैम्पलिंग कर ली। रीसैम्पलिंग करने के बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि डेटा पंद्रह हजार रोज हो गई। दैट मीन्स कि जो हमारा दो हजार रोज थी या दो हजार के आसपास जो रोज थी उसको हमने पाँच हजार और बढ़ा दिया। दैट मीन्स रफली सात सात हजार हमारे पास दोनों का इक्वल डेटा सेट बन गया। उसके बाद हमने एक्स और वाई को डिवाइड किया। Y is our target variable जो कि हमें डिवाइड कर निकालना है, और X is our training data, basically जो हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं वो हैं। तो यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं कि माइनस वन दैट मीन्स कि last column, last column is our exited और नॉट. सो ये हमारा टारगेट वेरिएबल है, और बाकी हमारे एक्स, बाकी हमारे जो हैं ट्रेनिंग इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं जो कि ट्रेनिंग के अंदर जाएंगे। अब उसके अंदर भी हमने सारे नहीं लिए हैं, उसके अंदर भी हमने जो है रो नंबर, कस्टमर आईडी और सरनेम, ये हमारे किसी काम के नहीं है क्योंकि मॉडल को इनसे कोई फायदा नहीं होने वाला कि किसी कस्टमर की क्या आईडी है या उसका क्या सरनेम है। इन चीज़ों से कस्टमर बैंक को लीव करेगा कि नहीं करेगा उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हम इन तीन पहले तीन कॉलम्स को जो है कंसीडर नहीं करेंगे, उसके बाद वाले सारे कॉलम्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो हम इन सारे कॉलम्स को यहाँ तक जो है इन दस कॉलम को हमारे independent as an independent variable या ट्रेनिंग डेटा सेट के अंदर हम रखेंगे। वही हमने यहाँ पे किया है। जैसे अगर मैं यहाँ पे स्क्रॉल करूँ तो यहाँ पे वाई मैंने जो लिया है minus one means last column, okay, और यहाँ पे D F dot iloc हमारा एक बेसिकली मेथड होता है जिसमें हम रेंज दे सकते हैं जो वैल्यू सेलेक्ट करनी है। तो और यहाँ पे हमने बोला कि थर्ड टू थर्टींथ कॉलम और सारी रोज का डेटा वो हमारा एक्स के अंदर आ जाएगा और जो माइनस वन कॉलम है उसकी सारी वैल्यूज का डेटा हमारे वाई के अंदर आ जाएगा। दैट मीन्स ये हमारा टारगेट वेरिएबल हो गया, ये हमारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हो गए, ठीक है। उसके बाद हमने फिर एनकोडिंग करी है। एनकोडिंग मतलब कि मॉडल को ये टेक्स्ट और ये सब चीज़ें वैल्यू समझ में नहीं आएंगी, तो हमने इस, इनको क्या किया है कि एनकोड कर दिया है, किसी दूसरे फॉर्म में ले आए हैं। लेबल एनकोडर हमारा एक जो लाइब्रेरी में अवेलेबल रहती है क्लास एसके लर्न में, उसका हमने यूज़ किया है। उसके बाद फिर हमने जो है एनकोडिंग, यहाँ पे हमने एनकोडिंग कर दी है। एनकोडिंग करने के बाद हमने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया है, मतलब कि डेटा को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, ट्रेनिंग और टेस्टिंग में। और उसके बाद ये बहुत ही सिंपल प्रोसीजर होता है और उस स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता है बेसिकली। उसके बाद हमने स्केलिंग अप्लाई करी है। स्केलिंग का मतलब ये होता है कि हमारे पास आ, कुछ वैल्यूज जो हैं जीरो वन की फॉर्म में है, कुछ वैल्यू थाउजेंड्स में, कुछ हंड्रेड्स में है, कुछ मिल लैक्स में है या मिलियंस में है। तो हमें आप समझ सकते हैं कि जब कैलकुलेशन, मैथमेटिकल कैलकुलेशन हो रही होगी तो एक वैल्यू जीरो से एक तक जाती है और एक वैल्यू जीरो से वन लाख तक जाती है। तो जो वैल्यू ज़्यादा जाती है उसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते टाइम वो ज़्यादा बायस कर सकती है मॉडल को। इसलिए हम क्या करते हैं कि हम स्केलिंग अप्लाई करते हैं, सारी वैल्यूज़ को एक स्केल पे ले आते हैं। तो उसके लिए हमने स्टैंडर्ड स्केलर का यूज़ किया है। ये भी एक स्टैंडर्ड प्रोसेस होता है जब हम मॉडल ट्रेनिंग और वो सब करते हैं। उसके बाद मैंने deep learning का artificial neural network tensorflow का यूज़ करके मैंने एक मॉडल बनाया है। और उसमें मैंने क्या किया है कि पहले फर्स्ट एक लेयर ली है, उसके अंदर 32 न्यूरॉन्स और एक्टिवेशन फंक्शन एज रेलू और ड्रॉप आउट हम मैंने रखा 0.6 और बैच नॉर्मलाइजेशन किया। ये दो स्टेप हमने इसलिए किया है कि ताकि मॉडल हमारा ओवरफिटिंग में ना चला जाए। ओवरफिटिंग का मतलब ये होता है कि ट्रेनिंग के टाइम अच्छे अच्छे रिजल्ट दे, अच्छी एक्यूरेसी दे, लेकिन एक्चुअल में जब आप टेस्ट करोगे या वैलिडेट करोगे तो उस टाइम पे अच्छे रिजल्ट ना दे। तो उन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए हमने ड्रॉप आउट और नॉर्मलाइजेशन को हर लेयर के बाद लगाया। उसके बाद लास्ट में एक लेयर ऐड करी है हमने सिग्मोइड की, आ, क्योंकि हमारा बेसिकली हमारा जो ये क्लासिफिकेशन का मॉडल है और इसमें वैल्यूज जो हमारी हो सकती हैं दो ही हो सकती हैं, या जीरो या वन, और उसके लिए हम generally sigmoid function activation function को यूज करते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने ऑप्टिमाइजर एडम लिया है और उसके बाद जो है जो हमारा लॉस फंक्शन है वो बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी लिया है, क्योंकि बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी ही हमारा जब दो क्लासेज होती हैं उसके लिए हम जनरली यूज करते हैं। यहाँ पे हमने एक कॉल बैक लगाया है अर्ली स्टॉपिंग का। अर्ली स्टॉपिंग कॉल बैक का मतलब ये होता है कि ये कॉल बैक उस टाइम ट्रिगर होगा अगर मान लो दस ईपोक्स के बाद भी अगर आपका वैलिडेशन लॉस मतलब कि आपकी वैलिडेशन एक्यूरेसी इंप्रूव नहीं हो रही है तो ये अर्ली स्टॉप कर देगा ट्रेनिंग को। लेट से हमने हंड्रेड बोला कि हंड्रेड ईपोक्स के लिए ट्रेन करे और लेट से थर्टी ईपोक्स के बाद थर्टी टू फोर्टी ईपोक्स के बाद इंप्रूव ही नहीं हो रहा है तो अननेसेसरली ये फिर ये आगे ट्रेन नहीं करेगा। उसके बाद यहाँ पे उसको फिट किया है, फिट मतलब ट्रेनिंग शुरू हो गई है। बैच साइज हमने थर्टी टू दिया है, ईपोक्स कितनी ईपोक्स के लिए हमने वो किया और यहाँ पे हमने वैलिडेशन वैलिडेशन डेटा हमारा ये है और कॉल बैक्स हमारी ये है अर्ली स्टॉपिंग का। और उसके बाद जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो लॉग्स हैं, उसके बाद इसको हमने सेम लॉग्स को मतलब जो हमारी ट्रेनिंग हुई है उसको हमने प्लॉट करवाया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डेटा के ऊपर आई है अराउंड 77% और ट्रेनिंग डेटा के ऊपर आई है अराउंड 74%। ऐसे ही हमारा वैलिडेशन लॉस है। यहाँ पे फिर हमने जो है उस जो बाकी की जो कंफ्यूजन मैट्रिक्स और एक्यूरेसी के अलावा जो हमारे कुछ और पैरामीटर्स होते हैं किसी भी क्लासिफिकेशन मॉडल को जज करने के लिए, जैसे प्रिसीजन होता है, रिकॉल होता है, एफ वन स्कोर होता है, वो सारी चीज़ें हमने चेक करी है। रफली हमारी मोस्ट और मोर और लेस सिमिलर सा रिजल्ट है। तो ये एक हमारा पॉजिटिव साइन है इस रिजल्ट के कि एक्यूरेसी हमारी 77% है, प्रिसीजन 78 है, रिकॉल 76 है और एफ वन स्कोर 77 है। अगर इन इन वैल्यूज में बहुत सारा गैप है तो दैट मीन्स कि there is some something something wrong with the model training and ये वैल्यूज की importance according to the problem statement change हो जाती है। ठीक है, किसी प्रॉब्लम स्टेटमेंट में हमारे लिए एक्यूरेसी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है और किसी प्रॉब्लम स्टेट में हमारे लिए प्रिसीजन या रिकॉल हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, और उसके बाद में हमने ये कंफ्यूजन मैट्रिक्स को प्लॉट किया है, उसको हीट मैप के ऊपर प्लॉट किया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि रफली जो हमने वैलिडेशन वैल्यू दी थी उसमें से जैसे हमने मान लीजिए रफली चार हज़ार दी थी तो चार हज़ार में से कि अट्ठारह सौ, अठारह सौ, छत्तीस सौ ये वैल्यूज होगी और five five hundred five hundred रफली वन थाउजेंड के आसपास ये होगी। तो हमारी फोर थाउजेंड के आसपास अगर रफली हमने दी है तो उसमें से छत्तीस सौ, सैंतीस सौ के आसपास हमारी करेक्ट प्रेडिक्शन है। ये जो डार्क ब्लू में ये हमारी करेक्ट प्रेडिक्शन है और जो इस डायगोनल के ऊपर है फाइव सेवन वन और फाइव वन वन ये हमारी इनकरेक्ट प्रेडिक्शन है। That's why our model our model accuracy is 77 और 78%। उसके बाद हमने मॉडल को सेव कर लिया, एनकोडर को भी सेव कर लिया और स्केलर को भी सेव कर लिया। ये सारी चीजें हमें जो है जब हम इसको एज ए पूरा complete project end to end use करेंगे तो हम इनका यूज करेंगे। तो ये हमारा पार्ट था मॉडल को ट्रेनिंग करने वाला पार्ट। उसके बाद मॉडल को ट्रेनिंग करने के बाद, हाँ तो मोटा मोटा मैं अभी आपको आर्किटेक्चर बता देता हूँ। हमारा एक फ्रंट एंड है और एक बैक एंड है। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बताता हूँ। फ्रंट एंड हमारा इस tech stack के ऊपर काम करता है, H T M L, JavaScript, और CSS, ये सारी सिंपल टेक्स्ट स्टैक यूज हमने यूज किए हैं। बीच में हमारा जो फ्रंट एंड और बैक एंड एक दूसरे से बात करते हैं वो REST APIs का यूज करके बात करते हैं। तो हमने कुछ REST APIs लिखी हुई है, वो बेसिकली फ्रंट एंड यूज करता है और बैक एंड को कॉल करता है। बैक एंड हमारा फ्लैश के Flask के अंदर डिप्लॉयड है। तो हमारा जो deep learning का जो मॉडल हमने जो ट्रेन करके रखा है उसको हमने जो है Flask के backend में, Flask में हमने इसको डिप्लॉय करके रखा है, जो कि फिर अल्टीमेटली REST API के थ्रू कॉल होता है। और यहाँ पे ब्राउजर्स का साइन इसलिए क्योंकि हमारा फ्रंट एंड जो है इन पे रन होता है, यानी कि ब्राउजर्स के ऊपर, और यहाँ पे Flask का साइन इसलिए क्योंकि हमारा backend इसके अंदर है। और जो हमने अभी मॉडल ट्रेन करके सेव किया उसको हम यहाँ पे होस्ट करेंगे backend में, Flask backend में, और फिर जो है it will ultimately get called from front end via our REST API. तो ये मोटा मोटा हमारा जो आर्किटेक्चर है, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में हमने इसको रखा है। उसके बाद आर्किटेक्चर के बाद हम बाद आते हैं नेक्स्ट चीज़ों के ऊपर। अब मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, जैसे आप ये मेरे पूरे PROJECT का स्ट्रक्चर है, वन बाय वन मैं इसमें वॉक थ्रू करवा देता हूँ। अब हमारा फ्रंट एंड और बैक एंड की बात हो रही है कि फ्रंट एंड कहाँ है, क्या कैसा है, और बैक एंड कहाँ है और कैसा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है सबसे पहले जैसे आप देख पा रहे हैं ये डेटा सेट है जो मैंने अभी आपको मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। मॉडल के अंदर जो हमने जो भी मॉडल को ट्रेन करके रखा है, एनकोडर जो हमने यूज किया था उसको, क्योंकि एनकोडर भी हमें चाहिए होगा, क्योंकि जब यूजर जो फ्रंट एंड से डेटा देगा वो डायरेक्टली हम मॉडल को नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि रीजन बीइंग कि यहाँ पे जो जैसे मैंने यहाँ फ्रंट एंड से जब टेस्ट करते वक्त यहाँ से डेटा दिया था, यहाँ से यूजर ने लेट से जियोग्राफी स्पेन चेक स्पेन वो सेलेक्ट किया है, तो हम डायरेक्टली स्पेन नहीं दे सकते मॉडल को, हमें इसको एनकोड करना पड़ेगा जैसे हमने मॉडल की ट्रेनिंग करने से पहले किया था, तो हमें सेम एनकोडर हमें यूज करना पड़ेगा। तो इसलिए हमने यहाँ पे जो है एनकोडर को भी जो हम जो हमने एनकोडर यूज किया था उसको सेव करके रख लिया, और जो स्केलर यूज किया था उसको भी सेव करके रख लिया। इनका हमें यूज करना पड़ेगा। उसके बाद नोटबुक में वही नोटबुक है जो मैंने अभी आप लोगों को दिखाई जुपिटर नोटबुक में। ये उसके बाद यहाँ पे आ जाते हैं, सबसे पहले यहाँ पे आ जाते हैं, ये हमारा बैकएंड है। बहुत ही क्विकली वॉक थ्रू करवा देता हूँ। जैसे ही Flask का ऑब्जेक्ट बनता है, यानी कि जैसे ही Flask लोड करता है, हम क्या कर रहे हैं, मॉडल को लोड कर देते हैं। मॉडल को लोड करने के बाद एनकोडर को लोड कर देते हैं, स्केलर को लोड कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हम इन सब की चीज़ की जरूरत पड़ेगी। एक बाय डिफॉल्ट जो जब ऐप जब लोड होगी, यानी बाय डिफॉल्ट जब चलेगा, तो हमारा एक render dot H T M L, index dot H T M L को रेंडर कर देगा, इस HTML file को रेंडर कर देगा। ये हमारा रूट URL है बेसिकली। उसके बाद ये हमारा स्लैश प्रेडिक्ट पोस्ट API के थ्रू कॉल होगा, यानी कि जो यहाँ से कस्टमर, जो यहाँ से बेसिकली या यूजर यहाँ से जो डेटा देगा वो पोस्ट API के थ्रू हमारे backend के ऊपर आएगा।
अज्यूम कर लीजिए कि वो पोस्ट एपीआई के थ्रू हमारे यहाँ पर, हमारे पास यहाँ पे आ गया। उसके बाद हमने यहाँ से फीचर्स को एक्सट्रैक्ट किया, जो भी फीचर्स हम आगे से दे रहे हैं। और जैसा मैंने आपको बताया था, हम एनकोडर और स्केलर इनको बाद में यूज़ करेंगे। एनकोडर को मैंने यूज़ किया, उसके बाद स्केलर को यूज़ किया, उसके बाद जो है मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ और प्रेडिक्ट करने के बाद एज ए जेसन के फॉर्म में मैं इसको रिटर्न कर देता हूँ। उसके बाद क्विकली, बहुत ही क्विकली, रियल क्विकली मैं जो है फ्रंट एंड का और क्विकली वॉक थ्रू करवा देता हूँ। ये हमारा फ्रंट एंड है। फ्रंट एंड में बेसिकली HTML और CSS और JavaScript का कोड है। ये हमारा यहाँ पे जो है HTML का कोड है। प्लेन आप ये ऐसे समझ लीजिए जो हमारा HTML का कोड है, इसमें अलग से बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं। और यहाँ पे आ, आ, मैं आपको अपना JavaScript का और कोड दिखा देता हूँ। JavaScript का कोड इज तो यहाँ पे JavaScript का एम्बेडेड कोड है जो कि बेसिकली फ्रंट एंड से वैल्यू लेता है, एच टी टी पी रिक्वेस्ट बनाता है और पोस्ट एपीआई को कॉल करता है, सर्वर को भेजता है, आई मीन बैक एंड को भेजता है, फिर रिसीव करता है एंड वो सारी डिटेल्स हैं। तो फ्रंट एंड ये मतलब बहुत ज़्यादा हर एक चीज़ वॉक थ्रू करवाने की नहीं है। It's a plain simple H T M L और JavaScript C S S code. अगर आप इसको देखेंगे तो आप इसको यूज़ कर पाएंगे। सो पॉइंट here is कि एस टी हमारा फ्रंट एंड जो है H T M L, C S S और JavaScript में लिखा गया है। उसके बाद यही हमारा जो है बेसिकली एपीआई के थ्रू बैक एंड को कॉल करता है। तो so that's all for this video guys. Um, stay tuned for more such interesting video.